आज हम लोग मुगल कालिन भूमी ब्योस्था के बारे में आज कुछ डिस्कॉसन करेंगे अज मुगल कालिन दहसाला पदिती के बारे में कुछ हम लोग जान लेते हैं इसके बारे में मुगल काल में भूमी ब्योस्था काफी अच्छा माना जाता है काफी अच्छा था इसके बारे में काफी कोश्चन अगरा आता है सिविल सर्विस में और और भी कई ग्याम में आते रहते हैं इसलिए जानना बहुत जरूरी है मद एकाल में कृष्णी श्टंपन था काफी काफी श्टंपन था और इसकी हम लोग जानकारी हमीं मिलती है विदेशी यात्री ततकालीन विदेशी यात्री मुगल कालीन रेकॉर्ड हार्शी शायतियों से मिलता है वर्नियर, हाकिन्स, टामल स्टो, मॉंस्ट्रेट ये सब विदेशी यात्रियों के रेकॉर्ड है इसके बारे में लोगों जानकारी मिलती है मुगल कालीन भूब राज वे उस्था के बारे में अबूल फजल ने भी लिखा है और तुजू के जहांगिरी, बादसा नामा और इसके आयत्रीक कई फार्सी साहितियों से जानकारी मिलती है बाबबर के बाद, बाबबर हिमायू के बाद, अक हुमी बे उस्था में अक सेर साह स्चूरी इसमें कुछ सुधार लाया था उसमें इसके बाद आइन अकबरी हिमायू नामा और वर्नियर का भी बीड़ने इसके काफी जानकारी देता है मुगलकाने इसास्विं व्यवस्था के अंदरगात भूमीकरपणाली का प्रमुख श्रोत्त्त भूमीकरपणाली आमधनी का काफी महत्पूर स्रोत्ता सबसे महाश्रोत्त अब बुल फज़ लिखता है कि प्रशासन का मेरुदन था आर्थिक व्यवस्ता अक्रिशी व्यवस्ता से ही इसके मेरुदन रीड की हड़ी होता है प्रशासन प्रशासन व्यवस्ता सारे सुचारू रूप से चलाने के लिए क्रिश्टी की संपन्तता जो थी इसी से काफी विख्षित हुआ मुगल समराज्च इसके बारे में आगे और देखते हैं कि महान मुगल में अकबर जो था अकबर के समय काफी विख्षित हुआ और भूमी व्यवस्ता के छेत्र में अकबर ने काफी इसमें पर्योग किये इक था सबसे बना भूमी कर प्रणाली में सबसे पहले पंदरा वर्सों तक का एक जबती प्रणाली चालू किया है अकबर से पहले एक सेरसा भी भूमी कर प्रणाली के बारे में उसके बारे में लोग जयनकारी मिलती है और अबवाश जर्वानी की पुस्तक है उसमें सेरसा सूरी के बारे में जयनकारी मिलती है और उसमें भूमी कर वेवस्ता में कोई सुधार किया थे उसकी हमें जयनकारी ततकाली स्रोतों से जयनकारी मिलती है भूमी अच्छा अबूल फजल के नुसार राचीन भारत के अंद्रवात भूमी कर पढ़ा ली अकबर के समय अकबर ने इसमे काफी अच्छा काम किया था कि आएसे देखले थे क्रिष्टी को आयो में 5000 में एमायत खान को सुधार लाने के लिए नियूप किया था है आपके मह बूरा है और कि श्रकों में नगत कर पर्णाली ए व्यवस्था की गई यह अगबर समय करोड़ी व्यवस्था को लावी कि यह करोड़ी व्यवस्था इसक अकबर के दवारा टोडर मल टोडर मल एक बहुत महत्पूर में की था भूमी सुधार के लिए उनको उतरा दय तो दिया गया 1571 में अकबर ने राजश्व अधिकारियों द्वारा परगने में कानूनगों के माध्यम से परगने में वास्तिक उपज का बजार भाव की सुची तयार की और खालासा भूमी के विस्तार किया है उसी का अनुशार वो भूमी में और भूमी में नापतौल और कर्मनासा और खालासा भूमी और अधिकारी वहां पर नुक किया हूँ अब जरीव होता था जरीव से लोहय की छड़ी होता रकड़ी उसी से भूमी को नापा जाता था राज की भूमी चार भागों में बाटा गिया पोलज परती चचई और वंजर यह चार था पोलज जैसी भूमी था जिसमें प्रतिवर्स खेती की जाती थी परती भूमी में तीन यह चार वर्सों तक उर्वरा सक्ति प्राप्त करने के लिए परती छोड़ दिया जाता था चैचई को भी इसी परकार की व्यवस्था थी वंजर पांच यह छे वर्सों तक परती छोड़ दिया जाता था इसे इसके अलावा पोलज परती भूमी का उत्तम आध्यम निम निम और अलग अलग भागों में बाटा गिया पोलज परती चैचई वंजर शी उचाहता है शारे काफी महत्त पोड़ माना जाता है इसके अलावा हम लोग आगे देख लेते हैं अच्छ तीन तूर काफी उपज का बहुत महत्त पूर साधन था अभुराज़ शुम में वास्तिवी उपज का एक तिहाई भाग अनाज या नगत के रुपे लिया जाता था खालासा भूमी में 182 भागों में बाटा गिया है अच्छ आट्ोडरमल द्वारा यह नमीन व्यस्ता कर भूम व्यस्ता पंदराश्य काष्टी में प्रारम किया गिया 1581 इसे करारे जामा करारे जामा एक महत्त पूरा इसे दास आला पदिति भीकायाता है इसे आइने दा साला भी का जाता है, इसका तात्पर है कि दस वर्सों में, दस वर्सों के लिए ये बंदुवस्त किया जाता था, इतिहासकार अबूल फजन ने लिखाया है कि पिछले वर्स की उपज और मुलिक की जैनकारी हमें फ्राब्त कर उसे एक बटा दस भाग, वार् साही माल गुजारी उसमें निश्चत किया, एक बटा दस भाग, इसी नमीन प्रथा से कृष्टको को पहले से मालूम हो जाता था कि उसे कितना भूमि कर देना है, आचा, इसमें राजश्व, राजश्व के जो अधिकारी थे, उसके कारी असान हो गया, टोडर मल, काफी मत कुणा बेकती थे, ब्रति भिवा का, फानाइंस मिनिस्टर थे, टोडर मर के द्वारा आदेश दिया गया, और निश्चित माल गुजारी से अधिक किसी से नहीं लिया जाए, एक निश्चित माल गुजारी था, उससे ज़्यादा किसी से नहीं लिया जाता था, यह परतेक इसे इंपेक्ट देते हैं, असर क्या होता है? तर दैस आला व्यास्ता कृष्ट को काफी लाव हुआ है कि प्रिशबों को और निश्चित है ऐसे अकुबर मुगल व्यासा वह निश्चित है कि पता चला कि काफी लाव हुआ है इस प्रता के बाद में मराठो ने भी अपनाया इसके बाद अग्वर ने भूमीव की पैमाईस के लिए बास की जरीब का उपयोग किया इसके लंबाई घरती बढ़ती नहीं थी, जो दो परकार के गज का परियोग किया, वो 25 के लिए किया गए, सिकंदरी गज दुबारा, सिकंदरी गज, दूसरा अकबर शाही गज, दोट हो था, इसे कहा जाता है, अबूल फजा लिखता है कि बाद में अकबर ने इलाही गज क परियोग किया है, जो 41 अंगुल का होता था, अचा उत दोनों में संतुष नीवत वो बाद में इलाही कज, खेतो को बीघो में बीघा का नाम दिया गया, खेतो को, बीघा में बहटा-बहटा हुआ था, अब उसके 25 के गई, फिर्सी योग भुमी का चारगाओ, जंगलों, चुलों को सब अलग-अलग किया गया, खिर्सी भुमी अलग जिन और आपका जंगल जील सब अलग-अलगी देना, इसको सब हिसाब किताब अलग था, भुमी की उर्वरा के अदार पर वर्गरकार किया गया, और अबुलफ हजल के अंशार, ओोष्रत उपचिका एक भुमिकर नगद के रूप में अक्बर के समक्ष असुला गया, आनाज के लिए नगद के लगाया गया दस्तूर, एक दस्तूर था असुला जयाता था परणाली था उन्म इसके 95 अलग दस्तूर तयार किया गया, 95 अलग. भुमिक कर वर्स में दो बार वश्चुला कि जाता था परतम रभी और दुश्रा खरीब में अमिल परगने में भुमिक असुली करते थे जो परगनाओं में अमिल करते थे और कानूनगो मुकद्दम पटवारी उसकी सहायता करते थे दिनों अक्वर ने क्रिष्टा के और राज्य के बीच सीधा संपर्ग रखा क्रिष्टकों के हीत में काफी द्यान दिया अक्वर के काभी में सेचता थी कि क्रिष्टकों से वह सीधा संपर्ग रखा यह काम और स्विश राज्या नहीं कर पाते थे अकबर किश्वम्मे भुमीक और विवस्ता उसका अधिकार बाने गए और प्राकिर्टिक प्राकौपो आदे मेम खिर्शको की भुमीकर माफ कर दे आती थी और सरकार की साहता भी दे आती थी, भी श्मित का कहना है कि एप अपड़नाली काफी उत्तम अप्रसास प्रस्ट्रेशनी थी, काफी अच्छी थी कि भूमी कर्माप किया जादा था, प्राकर्तिक आप जाज होता था अश्रिधान उनके सिधान भी बहुत अच्छे थे और अधिकारियों जो बिवहारिक निर्देश दे जाते थे, वह भी सही होते थे अकबर ने यह परणाली शभी संपुड शूबों में हर जगह प्रचलित नहीं था लेकिन करीब करीब था हर जगह, कुछ जोड़ दिया जाए अन शूबों में अलग ढंग से भूमी कर असुला की जाता था, इसे वटाई नेश्ट भी कहा जाता था जागीरों भूमी कर वसुली के लिए था जागीरों में, जगरदारों के लिए अलग था, वटाई गल्ला वक्षी के सिदान था अब भजल के अनुसार अनाज राज और पिर्शकों के बीच बाटा जाता था उसमें एक वटा आठ से एक वटा तीन भूमी कर के रूप में राज जी को प्राप्त होता था, इसके अंतरकर कई परकार की परणाली थी, इसमें कनकुन, खेद वटाई, इत्यादी कई तिरग व्यवस्ता प्रचली थी, वटाई परणाली से, तरकार कुछ खेती की उपज अपनी वटाई के रूप में अशुलते थे, नश्क परणाली का, अबुल पजन ने आई ने एक मड़ी इसका बढ़न किया है, ये बंगाल उडिसा गरार आधी कस्मीर अधी सुभो में नश्क परणाली प्रचलीत थे, तियासकार मोरलेंड, काफी मत पुन है, इनका नाम म परणाली का पर्योग नया नहीं था, इस खेत्रों में पहले भी मजूद था, वने पुले पुले मोरलेंड, इसके बाद हम देखते हैं, कि इत्यासकार पी सर्रण या मोरलेंड का मत था, कि मुगल सासकों में साम हुई कर पणाली का अस्तितु नहीं था, ये लोग लिखे ह ये प्रस्पर भी रोधी मत था, काफी अलग लेक, अलग लेख ये था, उप्सासक थे अक्वर से पहले और अक्वर के समय जागिर्दारी भूमी स्वामी नहीं रहे, उनकी जागिर्दारी प्रतकरम कर दी गई और समराथ के आदेशों के नियमों के अधार भी और शुलत पंद्रो सु छा स्ट हे इस में पज्व्यागिरोग काणून गोक का आधिरों की आह की निशित करती गई एक की आए देरीग की जागिरों को तरी वर्सों के आफिरों के अधार पर जागिरों को आय का अनमान तियार कर भूही कर निश्यत किया जादा था अबुल फजय ने आइनेगवरी में और आरिष धर्मा इसके बारे में पताया है आरिष धर्मा काफी महत्पून है इतियास कर इसके बाद तुझू के जहांगिरी के अनिसार हुई जहांगिर के समय कुछ चेंजिंग हुआ जहांगिर के युग में कुछ परितन लाया गया तो जहांगिरी के बल पुरुवक रहतों जमीन और कृष्णों को को बल पुरुवक कर वश्रूल नहीं किया जाता था जक्ति प्रथा बंगाड के विहार प्रणाली में किया गया चाहिए जहां भी जक्ति प्रणाली प्रचली थी उसकी इस्थिर्था आदेश में कृष्णों के राज जी इसका संपर्क तोड़ दिया संपर्क नहीं रखवाया था कि इसके बाद सा जहां के संकाल में देखते हैं कि अग्वर का जो व्योस्था था उसको ज्यादा प्रोसान नहीं दिया अग्वर के सा जहां के समय कि व्योस्था और भी खराब हो गए दिरे दिरे कि इसके बाद और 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 रायो से क्रमचारी उसमें काफी भाष्ट हो गया है क्योंकि उसने यूद में काफी ब्यस्त था और उसने क्रिश्टी पर काफी ध्यान नहीं दिया इस परकार मुगल सासको की भूमी कर पणाली अकबर के समय महा बहुत ही अच्छा था विदेशी यात्रियों गृतान से में इसकी जयनकारी मिलती है पटवारी क्राम चेत्र से संबंदित थे क्रिश्कों के बिच मैंने मधिस्ता काम भूमी कर पणाली कानून को करता था और इसके बाद और अरंजीव के पाद धिरे-धिरे हम देखते हैं कि परिवर्तन आने लगा और उसके पाद जितने भी सासक बने सब आयोग इथे खोई भी योग सासक नहीं था इसके कारण भूमी कर पणाली धिरे-धिरे हराग होने लगी इसके लोग लाश्ट में जा ब्रिटी सरकार आई तो ब्रिटी सरकार ने काफी सोशन किया और काफी किस्तों की सिती दैनी हो गई और जामीदारों को अंग्रेजों ने जमीन दे दिया और इसे बहुत ही कठोरत से वसुली किया यादा था किसान काफी कर्जदार होने लगे धिरे-धिरे और उनको भूमी भी जमीदारों ने छीन लिया क्योंकि इतना जादा कर रहा था धिरे-धिरे वे महीन हो गयें और बाद मेरी महीँदूर करने लगे, और उसके बाड देरे भारत में इसिरी इनद्या कमपनी सोचणगी कर, भारत में महीदूर बना दियाव्चने कि पूरा devotees अर इसके तो सब्सकिसान ने इसको अनुग आगे अदिदशा Pe Pepe, गूदूर की बना दिया जमिदारों ने कठीन कठोर से कठोर कर्व असूलिक करते थे ठीक है ओके थाइंक्यू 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 वेरी मच यह था भूमिकर पढ़ाली